Question number 17. A particle A make a perfectly elastic collision with another particle B at rest. They fly apart in opposite direction with equal speed. Equal speed से opposite direction में move out कर जाते हैं after the collision. If their masses are MA and MB respectively, अगर उनके मास MA MB है और MA और MB में हमें दोनों के मासेस में क्या बताना है, रिलेशन बताना है। तो यहाँ पर एक डायग्राम से इस सिचुएशन को रिप्रेजेंट करने की कोशिश करते हैं। ये है पार्टिकल ए, ये है पार्टिकल बी। पार्टिकल बी जो है वो rest पर है और पार्टिकल ए जो है वो वेलोसिटी you से आकर के कोलाइड करता है। ठीक, इसका मास है एम ए और इसका मास हमें दिया हुआ है एम बी। ठीक, आफ्टर द कॉलिजन सिचुएशन क्या होती है? आफ्टर द कॉलिजन ये सिचुएशन हमें दिखाई गई है कि दोनों पार्टिकल्स जो हैं वो अपोजिट डायरेक्शन में सेम स्पीड से मूव करते हैं। तो लेट सपोज इसकी स्पीड है v, इसकी स्पीड कितनी है v, लेकिन अपोजिट डायरेक्शन में। हम जानते हैं कि इस केस में जो है वो मोमेंटम तो कंजर्व रहेगा, तो बाय कंजर्वेशन लिख सकते हैं हम, by conservation of linear momentum, by conservation of linear momentum in horizontal direction. तो इनिशियल मोमेंटम कितना है, M A into U plus zero. Second वाला पार्टिकल कैसा है, rest पर है, is equal to मैं लिख सकता हूँ यहाँ पर एम ए इंटू वी, लेकिन ये वी कैसा है, नेगेटिव है, इसलिए मैं यहाँ पर नेगेटिव लगा रहा हूँ, plus M B into V लिख सकते हैं। तो इक्वेशन क्या बन गई हमारी, इक्वेशन बन गई M A U is equal to minus of M A V plus M B V. ये हो गई हमारी इक्वेशन नंबर वन। ठीक, अब by Newton's law of collision की बात करते हैं। By Newton's law of collision क्या होगा, परफेक्टली इलास्टिक कॉलिजन है, इसलिए हम लिख सकते हैं यहाँ पर E is equal to कितना है, वन, इसलिए हम लिख सकते हैं E into U, velocity of approach is equal to velocity of separation. तो वेलोसिटी ऑफ सेपरेशन कितनी होगी यहाँ पर, v प्लस v। एक के रेस्पेक्ट में दूसरे को देखेंगे तो वेलोसिटी ऑफ सेपरेशन कितनी होगी, v प्लस v। तो e की वैल्यू कितनी है, वन, इसलिए ये हो जाएगा u is equal to two v, u is equal to two v लिख सकता हूँ मैं यहाँ पर। चलिए ये हो गई इक्वेशन नंबर टू। तो मैं लिख सकता हूँ from, from equation one and two, from equation one and two u की वैल्यू यहाँ पर पुट कर देते हैं, तो ये हो जाएगा M A into two V, U की जगह क्या लिख दिया हमने, two V is equal to minus of M A V plus M B V. Clear, V से वी सब जगह कैंसिल आउट हो जाएगा, एम ए इधर आ जाएगा तो कितना हो जाएगा, three of M A is equal to M B. ये हमारा क्या आ गया, रिजल्ट आ गया M A mass of body A यानी कि पार्टिकल ए और mass of particle B, M A और एम बी रेस्पेक्टिवली जो हमने लिए थे उनके बीच में हमारा रिलेशन यहाँ पर आ गया, जो कि कितना आया three M A is equal to M B, और उसके अकॉर्डिंग ऑप्शन बी हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा। ठीक, तो इस तरीके से हमने इस क्वेश्चन को सॉल्व किया। पहले momentum conservation in horizontal direction में, then Newton's law of collision. E की वैल्यू कितनी है वन, क्योंकि इलास्टिक कॉलिजन है।